असलाम आलेकुम वेल्गम टो हतीम टेक नियूस मैं हूँ अब्दुलमदीन और आज की इस वीडियो में लेटिस टेक नियूस शेयर करूँगा आप लोगे साथ और यहां पर कुछ रीसेंट मुबाइल प्राइस चेंजिस की बात करेंगे कुछ अपकमी मुबाइल की बात कर रहा है तो स्टार्ट करते हैं वीडियो और सबसेंट मुबाइल प्राइस चेंजिस की पाकिस्तान में कुछ मुबाइल की प्राइस हुई है उनमें हमारे पास सर्फ एक मॉडल है हुआवे की तरफ से यसेविन प्राइम 2019 की प्राइस है तर्टी टूजी पी रॉम वारिए प्राइस का नहीं प्राइस होगे है है इसके राव हम बात करते हैं अपकोम आ से भारे से पेने बात करते हैं पाकिस्तान में सबसे पहले जो डिवाइस आ रही है उस सामसंग की तरफ से सैंसंग गिलेक्सी ए- fifty one आ रही है और इसके बारे में नास्ट टेक नीज में भी आप लोग को पताया तो A51 की Specs के आप से पूरी dedicated वीडियो बना चुका हूँ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रप्शन में लिंक दे दूँगा आप एक लेक्सी A51 की dedicated वीडियो देख सकते हैं इसके लाबा बात करें अपकरमी डिवाइस इसकी तो Realme 5S भी पाकिसान में आ रहा है और Realme 5S की launch date आ चुकी है 23rd December 23rd December को launchment होगा उसके अंदर Realme 5S को launch के जाएगा यहाँ पर कुछ जारा changes नहीं आई है Realme 5 और Realme 5S के अंदर एक camera की changes हमें मिलेगी main जो camera है वहाँ पर back पर Realme 5 के अंदर 12 Megapixel का था जबकर यहाँ पर 48 Megapixel कर दिया गया है तो यहाँ पर cameras के अंदर changes आई है जिसको upgrade किया है Realme ने और Realme 5S के नाम साई model launch कर रहा है 23 December को तो देखते हैं जब 23 December को launch होता है तो उसकी prices क्या होती है दो variants आएंगे एक होगा 4G विरेम भी 64 G विरॉंग का variant और एक होगा 4G विरेम भी 128 G विरॉंग का variant और colors भी तीन होंगे यहाँ पर crystal red color होगा है crystal purple color होगा और crystal blue color होगा तीन color होगे crystal blue crystal purple और crystal red इन तीन colors को लाउंच के जाएगा दो विरियंट होगे और 10 December को लाउंच हो रहा है तो प्राइज अभी मेरे पास नहीं आई है जैसे इसके लावा एक्सपेक की जा रहा है कि Samsung Galaxy A71 को भी जल्दी लाउंच की जाएगा पाकिसान में लेकिन अभी लाउंच डेट अभी मेरे पास नहीं आई है वह सब्सक्राइब के साथ हो लेकिन अभी जादा मुझा सकी नहीं लग नहीं कुछ लोग कह रहें कि A51 A71 साथ आए दिसमबर एंड जन्वरी स्टार्ट में और उसके बाद A71 आएगा या जन्वरी के इंदर आ जाए तो A71 की जो लाउंच हुआ है वेतनाम में बारत दिसमबर को उसके साब से हमारे पास इसपेक्स भी आ चुकी है अगर में में इसपेक्स यहां पर आपको बताओं यहां प प्रोसर की बात करें तो यहां पर स्ट्रेगन 730 की चिपसेट मिलेगी और यहां पर 45 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करीगी डिवाइस यहां पर हमें जो A51 में चिपसेट मिल रही थी वो Exynos 9600 की मिल रही थी जबकि A71 में Snapdragon 730G की चिपसेट मिल रही है काफी पारफुल चिपसेट है रेल्मी X2 में चिपसेट यूज की गई थी और पाकिसान में A71 में आएगा तो उसमें यह चिपसेट यूज होगी देखें कि जब यह पाकिसान में आएगा तो उसके अन्बॉक्सिंग और रिव्यूज भी सब चैनल पर करेंगे वह सता है कि पाकिसान में आपका मीडिवाइस यही है हमारा पास दिसम्बर में बाकिस के लावा जैसे ही कोई न्यूज आती है तो मैं आगली टेक न्यूज में आप लोग साथ शेयर कर दूँगा अब हम बात करते हैं वर्ल्ड वाइट की वर्ल्ड वाइट जो मूबाइल लाउंच हो आने वाले हैं उसमें उको की तरफ से एक लीज आ रही है सबसे प्रेंट रिनो फीर और रीट प्रो फाइबर की तरफ से और इसके लावाँ कुछ मोडल्स ओर भी है पहले में आपको पार रिनो त्री और ऊपो रिनो त्री प्रो और थी दोनों ही फाइजी सपोर्ट बेटटी की बात करें OPPO Reno 3 के इंदर 4,035 mAh के बैटरी होगी Wook 4.0 Fast Charging Support पर एकी डिवाइस तो यह मेंन में स्पेक्स अभी लीग हुई है OPPO Reno 3 और 3 Pro की इसके लावा OPPO कुछ और डिवाइस की भी लाउंचिंग करने जा रहा है अभी confirmation नहीं है लेकिन कुछ लीग information है पर इस में इस इवेंट में लाउंच भी हो सकती है लेकिन Reno 3 पर एक इसके बाद अगले में लाउंच करें भी इसमेंट में OPPO A91 को A11 को A8 को में लाउंच कर सकता है यहां में में इसप्रेक्स देखें यहां पर OPPO A91 6.4 इच का दिस्प्लेम लेगा लगा जाएगा और यहां पर बैटरी होगी 3935 मिलामपार की और वूक 3.0 की फास्ट चार्जिंग सप्पोर करेंगी डिवाइस और यहां पर in display fingerprint sensor होगा तो यह कुछ main main specs लीक हुई है oppo a91 की इसके लावा oppo a80 specs भी कुछ है मेरे पास यह एक low end device होगी यहां पर 6.5 inch का HD plus display मिलेगा और यहां पर triple camera setup होगा यहां पर यहां पर बैटरी की बात करें तो 430 मिलींपार की बैटरी होगी वो 3.0 फास्ट चार्जिंग और इसके लावा यह 4GB RAM विद 128GB ROM का वेरियंट होगा और यहां पर हमें back side पर fingerprint sensor मिलने वाला है तो यह एक low end device होगी जिस तरह से OPPO A9 को सकता है कि यह रिप्लेस करें या OPPO A5 को रिप्लेस कर सकती है OPPO A8 OPPO A5 2020 को रिप्लेस करेंगे अगर पाकिसान में आती है तो तो यहां पर होगी हमेरे पास जो लीग स्पेक्स है OPPO A9, A91, A8 और मैंने Reno3, Reno3 यह की बता दिया आपको इसके अलावा Huawei की तरफ से P40 Lite की लीग भी आ रही है कि 2020 में Huawei P40 Lite को ग्लोबली लाउंच करेंगा Huawei का चाइनीज वरजन है Huawei Nova 6 SE जो चाइना में लाउंच हुआ है Huawei Nova 6 SE यह वही वेरियंट होगा जो कि ग्लोबली लाउंच होगा P40 Lite के नाम से Huawei P40 Lite के नाम से यहां पर कुछ-कुछ स्पेक्स भी लीग हुई है यहां पर 6.4 इंच का डिस्प्ले हमें मिलेगा FULL HD PLUS और यहां पर रेजलेशन होगा 1080 by 2340 पिक्सल्स का और डिस्प्ले हां पर होल पंच होगा होल पंच में आपको बताना बूल गया 6.4 इंच का होल पंच डिस्प्ले होगा इसके लावा यहां 9X में यूज हुई थी Chinese variant में Kiran 810 यहां पर Huawei P40 Lite में Kiran 810 के chipset यूज की जाएगी और RAM और ROM के बात करें तो 8GB RAM with 128GB RAM का variant होगा और यहां पर 48MP का Quad Camera साटप होगा बैक साइट पे 16MP का Selfie Camera होगा और 1200MM के बैटरी होगी जो के 40W fast charging सपोर्ट करेंगी तो इस पैक्स वाइस तो काफी जबर्दस डिवाइस लग रही है तो जिसी लाउंच होती है ग्लोबली फिर एक्सपेक्ट करेंगे पाकिसान में भी जल दी आएगी डिवाइस P40 Lite और उसके बाद की प्राइस और वगर भी डिसकस करेंगे नेक्स टेक्ट जूज में जगर में रपास आती है इसकी लीक प्राइस तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा इसके लावा एक न्यूज है सैमसंग वर्किंग कर रहा है 144 मेगापिसल के कैमरे पे तो अभी तक जो कैमरा हाइस कैमरा है दुनिया का वो है 108 मेगापिसल का जो क नहीं मिलते हैं नेक्स टेक्ट न्यूज में वीडियो को किसी लगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्स्क्राइब कर ले और बेल आइकन पे किलिक कर लें अगर इसी तरह की मजीद वीडियो से अपडेट रएस अगे अग करेंस